आज Rastogi Kitchen में बनने जा रही है टेस्टी टेस्टी और ठंडी ठंडी icecream. वाह मुझे तो icecream बहुत ज़्यादा पसंद है। आप में से किस किस को पसंद है icecream? तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। इसको बनाने के पीछे भी ना एक स्टोरी है, तो वो मैं आपको कभी और बताऊंगी। तो अभी इसको ना फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं और आप देख ही सकते हैं ये कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग और कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है देखने में, और खाने में ही उतनी ज़्यादा टेस्टी है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए हम इसको फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, उससे मैं और भी ज़्यादा मोटिवेट हो जाती हूँ videos को बनाने के लिए। तो इस icecream को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ली है, उसमें मैं डालूंगी आधा लीटर दूध। यहाँ पर मैं पैकेट वाला दूध यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो घर का जो काउ मिल्क होता है या बफेलो मिल्क होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने कच्चा दूध लिया है, आप चाहें तो आपके पास पहले से उबला हुआ दूध है तो आप उसे भी ले सकते हैं, बट आप उसे एक बार उबाल ज़रूर लीजिएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चौथाई कटोरी से चीनी। अगर मैं आपको चम्मच से बताऊँ तो ये सात से आठ चम्मच है। जो हमारे घर में नॉर्मल चम्मच होती है मैं उसी से आपको ये बता रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाला है, आपको ज़्यादा फूड कलर नहीं डालना है, चुटकी भर आपने फूड कलर इसमें डालना है। और फिर हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसमें हमने एक उबाल लाना है ताकि जो हमारी चीनी है वो भी अच्छे से पिघल जाए, दूध भी है जो हमारा वो अच्छे से उबल भी जाए। तो दूध को ना मैं उबलने के लिए छोड़ देती हूँ, तब तक हम अपना दूसरा कोई काम कर लेते हैं जिसकी हमें आगे नीड पड़ेगी। तो इसका ना पहले आप कलर देखो, कलर कितना प्यारा आया है। और मैंने इसको अभी हाई फ्लेम पर रखा है उबालने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी ली है, उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। और इसमें मैं डाल रही हूँ वही दूध, बट यहाँ पर ना दूध डालते हुए थोड़ी सी गलती हो गई, थोड़ा दूध गिर गया तो थोड़ा माइंड मत करना। तो फिर मैंने इसमें दूध डाल दिया है। आपने यहाँ पर दूध ही डालना है, इसकी जगह पे कोई पानी वगैरह नहीं डालना है, मतलब दूध ही डालना है और कुछ नहीं डालना है। जैसे मैंने यहाँ पर कच्चा दूध डाला है, आप चाहे तो पहले से उबला हुआ दूध भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, बट दूध ही यूज़ करना है, पानी आपने बिल्कुल यूज़ नहीं करना है इसके लिए। अगर आप पानी यूज़ करेंगे तो जब हम icecream को जमाएंगे ना उस टाइम पे उसमें बर्फ़ के क्रिस्टल्स ऊपर से जम जाएंगे, तो आपने दूध ही यूज़ करना है और कॉर्नफ्लावर को अच्छे से दूध में मिक्स कर लेना है। तो मैंने कॉर्नफ्लावर और दूध को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसको साइड रखते हैं और दूध की तरफ एक झलक देख लेते हैं। दूध भी हमारा उबाल आने लग गया है, तो थोड़ा सा इसको चला लेते हैं और चेक करते हैं कि चीनी अभी पिघली है या नहीं पिघली है। चीनी थोड़ी बहुत पिघल चुकी है इस टाइम पे, अभी भी उसमें छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स हैं वो बचे हुए हैं। तो चीनी को उबालने के लिए मैं ऐसे करची की हेल्प से उसको प्रेस करते हुए घुमा घुमा के मिक्स कर रही हूँ ताकि जो चीनी है वो जल्दी से पिघल जाए। तो यहाँ पर मैं ना इसमें एक उबाल लगा लेती हूँ पहले। तो दूध में हमारा एक उबाल आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने कॉर्नफ्लावर और दूध को साइड में रखा था उसको हम धीरे-धीरे करके इसमें मिक्स करेंगे। एक बार में मैं इसको नहीं डालूंगी, धीरे-धीरे करके डालेंगे हम इसे। जैसे आप देख रहे होंगे पहले मैंने थोड़ा सा ही डाला है, उसे फिर मैंने मिक्स किया। उसके बाद मैंने सारे कॉर्नफ्लावर को इसमें डाल दिया है। और ना ये कॉर्नफ्लावर जो होता है वो नीचे आसानी से बैठ जाता है, यानी जल्दी नीचे बैठ जाता है। तो आप थोड़ा सा ऐसे दूध को लीजिएगा, और फिर उसे उसमें डाल दीजिएगा। गर्म दूध से क्या होगा ना, वो जल्दी से गलने लग जाएगा, यानी कि वो उसमें दूध में मिक्स हो जाएगा तो फिर आप उसे उसमें डाल दीजिएगा। और कॉर्नफ्लावर को डालने के बाद आपने इसको लगातार चलाते रहना है। कॉर्नफ्लावर डालने के बाद आपने इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है कि कॉर्नफ्लावर को डालने के बाद ये गाढ़ा होने लग जाता है। तो हमने इसको लगातार चलाते रहना है और इस समय हमने इसको कम से कम सात से आठ मिनट तक पकाना है। हमने इसको हाई फ्लेम पर ही पकाना है और आप जैसे देख रहे होंगे ये धीरे धीरे गाढ़ा होने लग गया है, जबकि अभी हमको दो से तीन ही मिनट हो रहे हैं इसको मिक्स करते हुए। और आप देख रहे होगे कढ़ाई में ना साइड से लेयर्स भी आ रही है, इनको भी हमने निकालते रहना है और इस दूध में मिक्स करते रहना है। इससे क्या होता है ना, जो दूध में टेस्ट आता है वो अलग ही आता है, इससे टेस्ट उसका इन्हेंस हो जाता है। तो अभी मैं इसको फिर से मिक्स कर रही हूँ। अब मुझे इसको मिलाते हुए पाँच से छः मिनट लगभग हो ही चुके हैं। इसे मैं एक मिनट और पकाऊँगी ताकि ये और ज़्यादा थिक हो जाए। अब हमने इसको इतना ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, क्योंकि जब ये ठंडा होता है उसके बाद ये ऑलरेडी और ज़्यादा गाढ़ा होने लग जाता है। मैं इसको इतना ही पकाऊँगी। अब मैं गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इसे ठंडा होने के लिए मैं इसमें ही छोड़ दूँगी। आप चाहें तो गैस ऑफ करने के बाद भी इसे थोड़ा चलाते रहिएगा ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो मैं इसको थोड़ा सा चला लेती हूँ और अब मैं इसको ठंडा होने के लिए ऐसे ही रूम टेम्परेचर में छोड़ दूँगी। और अब आप देखो कि ये कितने अच्छे से जम चुका है, बिल्कुल जो जेली जैसा फॉर्म आ रहा है इसका। तो मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ ताकि जो भी इसमें पार्टिकल्स हो रहे हो मोटे-मोटे वो सब एक दूसरे से मिल जाएं और ये अच्छा सा हो जाए। और अभी आप देख रहे हो कि उस टाइम पे कैसा था और अब ये कैसा हो गया है। तो अब हम इसको साइड रखते हैं और मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग जार लिया है। अब मैं इसको इसमें डाल दूँगी। तो हमने ना इसको पीसना है बेसिकली, इससे क्या होगा ना, ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनेगा। मैंने सारे बैटर को इसमें डाल दिया है और आप जब इसे पीसेंगे तो आपने रुक रुक के पीसना है, एक बार में ही नहीं पीसना है। इससे क्या होगा, ये ज़्यादा स्मूथ बनेगा, नहीं तो वो उतना ज़्यादा स्मूथ नहीं बनेगा, बहुत पतला सा बनेगा। तो ये देखो मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब मैं क्या करूँगी, एक जुगाड़ू सा डब्बा लूँगी जो हमारे घर में हमें मिल जाता है ईजिली। अगर आपके पास ऐसा डब्बा नहीं है तो आपके पास लंच बॉक्स तो होगा ना, आप वो लीजिएगा। बस ये ध्यान रखिएगा कि आप जो भी डब्बा लें उसका जो ढक्कन है वो एयर टाइट होना चाहिए ताकि इसमें अंदर हवा ना पास हो और इसमें जो बर्फ़ के ऊपर से स्लाइसेस जैसी ना बने। तो अभी ना मैंने इसके ऊपर से चॉप किए हुए बादाम डाल रही हूँ ताकि इसमें जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा आए। तो अब मैं इसमें ढक्कन लगा लेती हूँ और इसे मैं तीन घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूंगी जमने के लिए। तीन घंटे बाद हम देखेंगे कि ये सिर्फ और सिर्फ जमने की स्टेट में होगी और जमी नहीं होगी। बस हमें ऐसी वाली स्टेट चाहिए। तो तीन घंटे में ये हमारा हो जाएगा। तो तीन घंटे बाद मैंने इसको फ्रीज़र से निकाल दिया है।
और पहले तो आप ये देखो कि इसमें जो हमने ऊपर से गार्निशिंग की थी, ये कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। तो अभी मैं इसके थोड़े से साइड्स निकाल लेती हूँ ताकि ये थोड़ा निकलने में ईजी हो जाए। बट ना मुझे इसको निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई, पता नहीं क्यों ये निकल ही नहीं रही थी। तो मैंने फिर इसके डब्बे के अंदर ही कट कर लिए थे और फिर मैंने इसको जैसे तैसे करके निकाल लिया था। तो आप ऐसा करिएगा ना कि इसके नीचे से एक बटर पेपर ज़रूर लगा लीजिएगा, उससे ना ये ईजीली निकल भी जाएगा। मैंने यहाँ पर इसको लो डिमोल्ड कर दिया है और अब हमने सिर्फ इसको कट करना है क्योंकि हम इसको एक बार और मिक्सी में पीसेंगे। मैंने इसको पलटा नहीं है, जो हमारी बादाम वाली साइड से वो नीचे से चलेगी, तो मैंने सोचा क्यों ना हमने इसको पीसना तो है ही, तो ऐसे ही कट कर लेती हूँ। तो मैंने इसको ऐसे ही कट कर लिया और अभी ये बहुत ज़्यादा ठंडी है तो इस वजह से कटने में दिक्कत हो रही है, क्योंकि जैसे ही मैंने इसको फ्रीज़र से निकाला मुझे बहुत एक्साइटमेंट हो रही थी इसको देखने की, इसको निकालने की। तो मैंने फटाफट निकाला और इसको डीमोल्ड करा और फिर मैं इसको कट करने लग गई थी। तो कट मैंने कर लिए हैं और इसके बाद अब हम इसको डालेंगे मिक्सिंग जार में। तो ये मैंने मिक्सिंग जार ले लिया है और इसमें मैं सारे पीसेस को अच्छे से डाल लूँगी। और वैसे ही हमने जैसे हमने पहली बार किया था ना, रुक रुक के इसको पीसा था, वैसे ही हमने इस बार भी करना है, इससे ये और ज़्यादा स्मूथ हो जाएगी। और आप चाहें तो ये वाली प्रोसेस नहीं भी कर सकते हैं, बट हम इसको बाज़ार जैसी बना रहे हैं तो इसलिए मैंने इसको दोबारा मिक्स में पीसा है, नहीं तो ये वैसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो ये लो, मैंने इसको पीस लिया है और इस बार मैंने डब्बे में नीचे से बटर पेपर लगा लिया है। बटर पेपर से इसको डिमोल्ड करना और भी ज़्यादा ईजी हो जाएगा, इसलिए आप भी ज़रूर से बटर पेपर लगा लीजिएगा। अब जो हमारा आइसक्रीम का बैटर है उसे हम इसमें डाल लेते हैं और फिर से मैं इसके ऊपर से चॉप किए हुए बादाम की गार्निशिंग करूंगी, उससे ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगे। और जो हमने पहले ऊपर से डाले थे वो अब पूरे अच्छे से मिक्स हो गए, तो वो जब आप इसको खाओगे ना तो बीच बीच में आने लगेंगे। तो बादाम ना जब मुंह में लगता है तो ऐसे में ना बड़ा टेस्टी लगता है। तो मैंने इसको ऐसे ही गार्निशिंग कर ली है। चाहे तो इसमें कोई और चीज़ें जैसे चोको चिप्स या बादाम या काजू या कोई पिस्ता वगैरह जो भी आप चाहें इसमें डाल सकते हैं या नहीं भी डालें तब भी ये बहुत टेस्टी बनती है। तो अब मैंने इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया है। तो अब हम इसको फ्रीज़र में आठ घंटे के लिए जमने के लिए छोड़ देंगे। तो ये वीडियो मैंने रात को शूट की थी, तो मैंने इसको ओवरनाइट रखा था और सुबह को बाकी की वीडियो मैंने शूट की थी। तो ये लो, आठ घंटे बाद मैंने इसको फ्रीज़र से निकाल दिया है। और ढक्कन खोलने के बाद पहले तो ये देखो, मतलब मुझे आप ही बताओ कि इसको देख के किसको खाने का मन नहीं करेगा आइसक्रीम को। इतनी ज़्यादा सुंदर, इतनी ज़्यादा टेम्पटिंग, इतनी देखने में ही डिलीशियस लग रही है, तो बताओ खाने में कितनी डिलीशियस होगी ना। मुझे तो बिल्कुल वेट नहीं हो रहा था इसको टेस्ट करने के लिए, तो मैं फटाफट से इसको कट कर लेती हूँ। और इस बार जो ना है हमारी आइसक्रीम आसानी से डिमोल्ट हो जाएगी, क्योंकि हमने पहले से उसे बटर पेपर लगा रखा है, तो हमने कोई रिस्क नहीं लिया है, तो मारने से पहले ही नीचे गिर गया। ओह, तो अब जो इसके ऊपर से हमने बटर पेपर लगाया था उसे मैं निकाल लेती हूँ।
और जो हमारी बादाम वाली गार्निशिंग है वो तो नीचे की तरफ़ चले गई है ना तो चलो इसको सल्टा कर लेते हैं, ताकि जो हमारी टेस्टी टेस्टी बादाम वाली साइड है वो हमें दिखे। आय हाय हाय, इतनी टेस्टी, इतनी दिखने में सुंदर मतलब बताओ, आप ही बताओ, कोई इतना सुंदर कैसे दिख सकता है? ये तो मुझे बहुत बहुत पसंद आ रही है तो मैं फटाफट से ना इसको कट कर लेती हूँ। तो आप इसको ना कैसे भी कट कर सकते हो तो मैं यहाँ पर इसको स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। चाहे तो इसको वैसे भी निकाल के भी खा सकते हैं तो मैंने यहाँ पर इसको ऐसे ही डिमोल्ड किया था तो मैंने सोचा इसको स्क्वायर शेप में कट कर लेती हूँ। पिघलने के बाद तो उसने वैसे ही हो जाना है खैर, बट जो है यार ये दिखने में क्या लाजवाब है मतलब क्या ही कहूँ मैं इसके लिए इतनी टेस्टी लग रही है ना यार। जो मैंने इसके ऊपर से ये बादाम की गार्निशिंग किया है ना, आए हाय हाय, बहुत ही सुंदर। इस बात के लिए आपको ना वीडियो को लाइक ज़रूर करना पड़ेगा और हाँ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली वालों के साथ शेयर ज़रूर करना यार। और पहले ये देखो देखो यार, तारीफ़ तो करो कमेंट बॉक्स में यार, जैसे आपको लगे ना तारीफ़ करके जाना। अगर आपने तारीफ़ नहीं करी ना तो मैं क्या ही कर सकती हूँ। कर लेना यार। तो ये देखो मैंने यहाँ पर दो पीस रख लिए हैं, बाकी के पीस मैंने पीछे रखे हुए हैं। पहले आपको दो ही दिखाऊँ और एक मैं आपको इसमें से कट करके दिखाती हूँ कितना स्मूथ है और कितना ज़्यादा अंदर से भी ये टेस्टी है। मतलब ऊपर से तो है ही है उसमें और अंदर से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और ये ऐसे ना मैं इसको पिघलने नहीं दे सकती तो मैं फटाफट से इसको फिनिश करती हूँ। अगर आपका भी मन इसको देख के ललचा गया है तो किस बात का वेट कर रहे हो, जल्दी से जाओ किचन में और बनाओ इसको, क्योंकि ये खाने में बहुत टेस्टी है यार। एक बार ज़रूर से ट्राई करना। और हाँ, अगर आप चाहते हैं मैं कोई और रेसिपीज़ लेके आऊँ तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना, मैं वो रेसिपीज़ भी जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूँगी। चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। अरे अरे कहाँ जा रहे हो? ये वाली videos देखी क्या? अगर नहीं देखी तो इनमें क्लिक करो और जाके इनको भी इंजॉय करो, ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी और अमेजिंग videos हैं।